जय गुरु जी संगत जी, प्रणाम। संगत जी, आज हम श्री Japji Sahib की नौवीं पौड़ी का पाठ पढ़ेंगे और उसका अंग्रेजी और हिंदी में अनुवाद भी पढ़ेंगे। पढ़ते वक्त होने वाली भूल चूक के लिए मैं हाथ जोड़कर गुरु महाराज से और आप सबसे माफ़ी मांगती हूँ। एक ओंकार, धन गुरू नानक देव जी, सतनाम वाहिगुरु, जय गुरु जी। श्री Japji Sahib की नौवीं पौड़ी। सुणिऐ ईसर बरमा इंद, सुणिऐ मुख सालाहण मंद, सुणिऐ जोग जुगत तन भेद, सुणिऐ सासत सिमरत वेद, नानक भगता सदा विगासु, सुणिऐ दूख पाप का नास। Meaning, listening Shiva, Brahma and Indra. Listening, even foul-mouthed people praise him. Listening, the technology of yoga and the secrets of the body. Listening, the Shastras, the Smritis and the Vedas. O Nanak, the devotees are forever in bliss. Listening, pain and sin are erased. सिद्धों से वार्ता करते जा, वार्ता को जारी रखते हुए गुरू नानक देव जी ने आगे फरमाया कि प्रभु परमात्मा के नाम को सुनकर ही शिव जी, ईश्वर, ब्रह्मा एवं इंद्र देवताओं के पद पर विराजमान हैं। प्रभु के नाम को सुन सुनकर ही मंद बुद्धि वाले भी मुख से प्रभु की सिफत सालाहन करने लगते हैं। योगी जन परमेश्वर के नाम के प्रताप से युक्ति द्वारा शरीर के हर एक भेद की जानकारी रखते हैं। छह शास्त्र, सत्ताईस सिम्रितियां, चार वेद सभी परमात्मा के नाम को सुनने की प्रेरणा देते हैं। गुरू नानक देव जी सिद्धों से कह रहे हैं कि प्रभु के भक्त जन सदा प्रसन्न रहते हैं, कारण परमात्मा के नाम को सुनने से उनके दुखों गुनाहों का नाश हो चुका है। गुरु रूप साध संगत जी, परमात्मा सत्य है, परमात्मा का नाम सत्य है। हमेशा सत्य बोलने वाले मनुष्य ही सत्य स्वरूप परमात्मा की प्रसन्नता पाकर उच्च पद को प्राप्त करते हैं, भले ही वे शुरू में मंदबुद्धि रहे हों। इसका एक जीता जागता उदाहरण है प्रसिद्ध न्यायमूर्ति अर्थात न्यायाधीश गोपाल कृष्ण जी गोखले। इनके बचपन की सत्य कथा पढ़ने को मिली जो इस प्रकार है। अध्यापक द्वारा कक्षा में गणित की परीक्षा ली गई। परीक्षा लेने से पहले उन्होंने सब विद्यार्थियों से कहा, जो विद्यार्थी सबसे अधिक अंक प्राप्त करेगा उसे पुरस्कार दिया जाएगा। परीक्षा में केवल एक ही प्रश्न दिया गया। सभी विद्यार्थी उस प्रश्न को हल करने और पुरस्कार प्राप्त करने के लिए जुट गए, लेकिन प्रश्न अत्यंत कठिन था, सरलता से हल नहीं किया जा सकता था।
सभी विद्यार्थी जी जान से जुटे हुए थे। बहुत समय तक कोई भी विद्यार्थी उस प्रश्न का हल नहीं निकाल सका। अंत में एक बालक प्रश्न हल करके अध्यापक के सामने पहुँचा। अध्यापक महोदय ने प्रश्न और उसका हल देख पाया, देखा और पाया कि हल सही है। उन्होंने इंतजार किया कि शायद अन्य कोई विद्यार्थी भी सही हल निकाल कर ले आए, किंतु देर तक कोई भी विद्यार्थी सही हल नहीं निकाल निकाल सका। समय पूरा हो चुका था। अध्यापक महोदय ने सही हल निकाल कर लाने वाले को पुरस्कार दिया। पुरस्कार प्राप्त विद्यार्थी नाचते गाते खुशी में झूमते हुए अपने घर पहुँचा। दूसरे सभी विद्यार्थी हैरान थे कि ये लड़का सही हल कैसे निकाल सका, क्योंकि पढ़ने लिखने में वह बालक मंदबुद्धि था। अगले दिन अध्यापक महोदय ज्यों ही कक्षा में आए, त्यों ही पुरस्कार प्राप्त विद्यार्थी लिपट कर उनके चरणों से लिपट गया और फूट फूट कर रोने लगा। सभी विद्यार्थी और अध्यापक हैरान थे कि इसे क्या हो गया। अध्यापक ने उससे पूछा, क्या बात है, तुम रोते क्यों हो? तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि पुरस्कार प्राप्त करके तुमने अच्छा विद्यार्थी होने का प्रमाण दिया है। वह बालक रोते हुए बोला, आप ये पुरस्कार वापस ले लीजिए श्रीमान। पर क्यों? अध्यापक ने पूछा। इसलिए कि मैं इस पुरस्कार का अधिकारी नहीं हूँ। मैंने पुस्तक से देखकर चोरी करके प्रश्न का सही हल निकाला था। मैं अपनी योग्यता से सही हल नहीं निकाला था। आप यह पुरस्कार वापस ले लीजिए और मेरी भूल के लिए मुझे क्षमा कर दीजिए। भविष्य में मैं ऐसी गलती कभी दोबारा नहीं करूंगा, बालक ने कहा। अध्यापक ने उसे वापस बुलाकर कहा, सही हल तुम्हें नहीं आया, लेकिन धोखा देना भी तुम्हें नहीं आता। धोखा देना और चोरी करना तुम्हारा स्वभाव नहीं है, इसीलिए कर घर जाने के बाद तुम्हारा मन दुखी था और तुमने सही बात कह डाली। तुमने सही हल नहीं निकाला, मुझे इसका दुख नहीं है, पर तुमने सही बात कह डाली, मुझे उसकी बहुत खुशी है। गलती मान लेने वाले बालक बड़े होकर बड़ा नाम और काम करते हैं। आगे चलकर यह बालक न्यायमूर्ति गोपाल कृष्ण गोखले के नाम से जाना गया। साध संगत जी, इसे अध्यापक का आशीर्वाद समझें या सच बोलने से परमात्मा की प्रसन्नता। अध्यापक आशीर्वाद दे सकते हैं, परंतु बुद्धिहीन को बुद्धिमान करना तो परमेश्वर के हाथ में है। हो सकता है उस बालक ने प्रभु का नाम भी जपा हो या हरि कथा का श्रवण किया हो और उसका फल मिला हो, क्योंकि उसे इतने ऊँचे पद न्यायाधीश पर तो एक बुद्धिमान व्यक्ति ही बैठ सकता है। वह सत्य श्रवण और सिमरन से ही हुआ है। इसीलिए गुरुजी ने फरमाया, सुणिऐ मुखि सालाहण मंदु। हमें भी सत्य और सिमरन का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। शुक्राना गुरुजी। आज पाठ में पढ़ते वक्त हुई भूल चूक के लिए क्षमा मांगती हूँ। संगत जी, आज हमने नौवीं पौड़ी का नौवीं पौड़ी का पाठ यहीं पूर्ण किया। कल हम श्री Japji Sahib की दसवीं पौड़ी का पाठ पढ़ेंगे। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।